चलिए, हालाँकि इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में दोनों टाइप नहीं आएगा। देखिए ये वाला जो लाइन कहता है ना कि branch account, तो ये तो सर हो गया डेटर सिस्टम, और बाकी के जो बातें कह रहा है ना ये वाले तीनों अकाउंट, तो ये पता है किसके हिसाब से हो गया? इसका मतलब सर इस सवाल को हमें दोनों मेथड से करके दिखाना है, ठीक है। तो एग्जाम में ये नहीं बोला कौन सा मेथड फॉलो करना है, आपको अकाउंट के नाम से पता चलेगा कि कौन सा मेथड आपने फॉलो करना है। कि जैसे यहाँ वाले सवाल में आपको क्या बताता है कि डेटर branch, branch account बनाइए, तो branch account सिर्फ और सिर्फ बनता है किसमें, डेटर सिस्टम में। और जैसे ही बोल दे स्टॉक बनाओ, स्टॉक तो डेटर सिस्टम में भी बन सकता है, लेकिन branch एडजस्टमेंट की बात आ जाए तो वो कहाँ बनता है, सिर्फ स्टॉक डेटर। तो ये आपको ध्यान देना है, क्योंकि आपने मान लो बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लिया, लेकिन ये छोटी सी बात है जो कि आपने इग्नोर कर दिया या आपने ध्यान नहीं दिया, तो पता है क्या दिक्कत हो जाएगी आपको, आपका पूरा का पूरा सवाल क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। एग्जामिनर ने क्या पता आपसे बोल दिया branch account बनाइए, ब्रांच स्टॉक अकाउंट बनाइए, बस छोड़ दिया। तो आप अगर उसे इस ब्रांच एडजस्टमेंट अपनी मर्जी से बना के आ गए उसमें तो गलत हो जाएगा, क्योंकि वो तो था ही नहीं हमारा ब्रांच डेटर सिस्टम का, स्टॉक डेटर का, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए आ जाते हैं, पहले कौन सा बना ले बताइए, branch account वाला ही बना ले, ठीक है, ब्रांच वाला ही बना लेते हैं। यानी ये है डेटर सिस्टम सिर्फ और सिर्फ। चलिए कहता है गुड्स इनवॉइस टू ब्रांच, देखते हैं गुड्स रिसीव, इसको भी देखेंगे, कैश एक्सपेंसेस को भी देखेंगे हम क्या कहता है। ऊपर स्टार्टिंग में पढ़ें, following information figure related to Delhi branch of at और कॉस्ट प्लस हंड्रेड परसेंट कर रहा है। अब यहाँ पे हमारे पास परसेंटेज नहीं है, कॉस्ट प्लस हंड्रेड परसेंट का मतलब हो गया टू हंड्रेड परसेंट, है ना। तो अब हमें लेट एक्स करके या कुछ दूसरा तरीका ढूंढना पड़ेगा। एक्चुअल एक्सपेंस ये है, कैश एक्सपेंस ये है, सेल्स दे रखा है, कैश रिसीव दे रखा है, डिस्काउंट दे रखा है, और दे रखा है goods return by branch to debtor. एक इस बात पे भी फोकस होगा कि इसका मतलब क्या है। क्लोजिंग स्टॉक दे रखा है आपको डेटर का भी और स्टॉक का भी। तो सबसे पहले एक हमें डेटर अकाउंट बनाना पड़ेगा क्योंकि हमें ओपनिंग डेटर की जरूरत पड़ेगी। तो हम पहले फटाफट से यहाँ पे क्या लिख लेते हैं, टू ओपनिंग स्टॉक या बैलेंस, ओपनिंग बैलेंस लिखते थे ना, ओपनिंग, ठीक है। और यहाँ पे क्या लिख देते थे? बाय क्लोजिंग बैलेंस, यही लिखते थे। ओपनिंग बैलेंस में क्या आ जाएगा हमारा? डेटर, और क्या आ जाएगा? स्टॉक, जो कि हमें सवाल में नहीं पता। क्लोजिंग में क्या आ जाएगा हमारे यहाँ? स्टॉक, जो कि सवाल में पता है, कितने का? तीस हजार, जो पता है पहले हम उसको पुट कर लेते हैं। और क्या? डेटर, और डेटर कितने का है हमारा? बीस हजार। आइए चलिए यहाँ, चलिए ये आ गया सर डेटर अकाउंट, ये बना लिया डेटर अकाउंट। सबसे पहले बाय बैलेंस सीडी गिवन है, और बाय बैलेंस सीडी कितने का था? बीस हजार का, यानी हमने कर लिया। अब गुड्स रिटर्न को बाद में देखेंगे। Discount allowed to branch debtor, discount allowed किसको किया? डेटर को, तो यहां आ जाएगा, है ना। डिस्काउंट कितने का है? पांच हजार, इधर आ गया। इसके बाद है कैश रिसीव फ्रॉम डेटर, यहां पे आ जाएगा कैश, कितने का? एक पच्चीस, यानी कलेक्शन फ्रॉम डेटर। यहां पे क्या आएगा? बाय रेमिटेंस, क्या क्या आता है? कैश सेल्स, कैश सेल्स अगर देखा जाए तो क्या है हमारा? सेल्स एट इनवॉइस प्राइस। अब देखिए ध्यान से, इसने कहा कैश रिसीव फ्रॉम डेटर ये है और सेल्स एट इनवॉइस प्राइस ये है, तो सेल्स का मतलब तो सर दोनों ही होगा ना, कैश भी होगा क्रेडिट भी होगा। तो हमें इसमें से ढूंढ के निकालना है कि क्रेडिट सेल्स का हिस्सा कितना है, जो कि कहां से निकलेगा? डेटर से निकल सकता है हमारा, ठीक है। चलिए, कलेक्शन फ्रॉम कैश सेल्स नहीं पता, कलेक्शन फ्रॉम डेटर तो पता है कितने का दे रखा है कलेक्शन फ्रॉम डेटर, यानी कैश रिसीव फ्रॉम डेटर एक पच्चीस, वो तो लिखेंगे ही। आ जाते हैं cash expense at branch, actual expense at branch. अब इसके अंदर कंफ्यूज किया हुआ है कि भैया कैश में इतना खर्चा हुआ और एक्चुअल में कितना खर्चा हुआ अट्ठाईस, तो एक हजार रुपये यहाँ पे आउटस्टैंडिंग होगा। तो हम क्या करेंगे, टू एक्सपेंस कितने का सत्ताईस और ऐड कर देंगे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस कितने का एक हजार, that is twenty eight. समझे बात, ये बात होगा यहाँ।
चलिए अब गुड्स इनवॉइस, यानी सर हेड ऑफिस ने मुझे भेजा गुड्स, गुड्स सेंड किया, गुड्स सेंड कितने का किया सर? एक लाख का। लेकिन ऐसा क्या हुआ, हमें एक दस मिल गया। तो यहाँ पे हो ऐसा सकता है, रीजन देखिएगा, मान लेते हैं कि ये 2020 है, ठीक है, और मान लीजिए ये 2021 है। इस डेट पे हमने सामान भेजा था मान लेते हैं कि दो लाख रुपए का, लेकिन इस साल जो हमें रिसीव हुआ ना वो हुआ ओनली 190 का। पहले ये समझ रहे हैं आप, दो लाख का भेजा था, रिसीव कितना हुआ 190। नाउ इस साल में भी गुड्स को भेजा गया कितने का सर, मान लेते हैं एक लाख रुपए का। और अब जब हमने गुड्स रिसीव की बात किया तो गुड्स रिसीव जो मुझे दिखाई दे रहा है वो एक लाख दस हजार दिखा रहा है। कैसे सर? ये वाला तो गुड्स सेंट है और जो दस हजार रुपए एक्स्ट्रा है ना वो जो पुराना रुक गया था, समझ रहे हो, पुराने वाला जो रुक गया था हमारा वही वाला गुड्स तो यहाँ पे आ गया होगा, समझो। नहीं समझ में आई बात आपको? पिछले साल हमारे पास सामान आया दो का, लेकिन हमने रिसीव कितना किया, हमने एक नब्बे। इसका मतलब सर दस हजार कहाँ है, रास्ते में ही है। अब अगला फाइनेंशियल ईयर आ गया तो वो ऐसा जिंदगी भर तो रास्ते में नहीं रहेगा, अगले फाइनेंशियल ईयर में आए। अगले फाइनेंशियल ईयर में आते ही क्या हुआ हमारा, उसने फिर एक लाख का सामान भेजा, लेकिन हमने क्या देखा भाई एक लाख का सामान वो भी आया, दस का और आ गया, तो दस का कौन से वाला आया होगा, पिछले साल का। और पिछले साल जब नहीं आया था तो इस वाले को दस हजार को हमने कहाँ दिखा दिया होगा, क्लोजिंग स्टॉक के अंदर, कि हमारा ये स्टॉक कहाँ पे है, गुड्स इन ट्रांजिट। पिछले साल दिखा दिया हो गया, पिछले साल हमारा दस हजार रुपए गुड्स इन ट्रांजिट होगा। अब इस साल जब आएगा तो ये ओपनिंग स्टॉक नहीं बनेगा, समझो, इस साल आएगा तो क्या बनेगा, ओपनिंग। तो ओपनिंग स्टॉक में कितना बनेगा हमारा, और गुड्स सेंट कितने का, दस। पहले ये बात फंडा क्लियर करो, देख लीजिए समझ में आया या नहीं आया। इसका यही पॉइंट बन सकता है, इसमें सवाल में बोला नहीं है इसने, कुछ बच्चे बोल सकते हैं कि क्वेश्चन गलत है ये। तो ऐसा बस एक ही रीजन है कि आपको भेजा गया ज्यादा कम और आपके पास ज्यादा आ रहा है, तो सर पिछली बार हमारा गुड्स इन ट्रांजिट रहा होगा, वो फिर से आ गया हमारे पास आ गया। समझ में आई यहाँ तक? आगे बढ़े तो ये वाले दोनों पॉइंट्स भी हमने क्लियर कर लिए, कोई दिक्कत इसमें? Cash sent for expense, cash sent उन्होंने एक्सपेंस कितने का किया था हमें, पच्चीस हजार रुपए। एक्चुअल एक्सपेंस कितने का हुआ, और cash expense at branch, branch का सत्ताईस। अभी इन तीनों पॉइंट को एक बार समराइज कर लेंगे हम, देख लेंगे। अब बात कर लेते हैं हम यहां से डेटर, डेटर अकाउंट से क्या निकाल पाएंगे हम, सारी जानकारी तो गिवन था डेटर में। और एक और पॉइंट है यहाँ पे, goods return by, by branch direct to head office. अब देखो ध्यान से समझना आप, इसका आंसर मुझे देना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए मैंने इस सवाल को ले लिया है। रानीबाग में एक दुकान है बीटीडब्ल्यू, जो कि हेड ऑफिस है, ठीक है। एनएसपी में एक दुकान है बीटीडब्ल्यू, जो कि है हमारा branch, जो कि क्या है हमारा branch. अब इनका कुछ भी पैकेट वाला मटेरियल अगर मैं लेता हूं तो अगर इसने बोला हुआ है कि अगर आप कोई सामान लेते हैं, बीटीडब्ल्यू ने बोला कोई भी आप हमारे पास से सामान खरीदिए पैकेट वाला, जैसे कि आपका पैकेट वाला कुछ भी इनका आइटम है, जैसे नमकीन हो गया, कुछ भी बिस्किट्स हो गया, ये आप हमसे खरीदिए, अगर आपको वो अच्छा नहीं लगता या आपको हमने कोई गलत प्रोडक्ट दे दिया तो आप हमारे किसी भी branch कहीं पे भी रिटर्न कर सकते हैं बिल दिखा करके। समझ में आई बात आपको? तो हेड ऑफिस जब branch का अकाउंट बना रहा था तो हेड ऑफिस ने क्या लिखा होगा branch का अकाउंट बनाते टाइम पे? हेड ऑफिस ने सेल्स, जैसे कि मान लेते हैं इसने दो सेल्स किया, एक सौ रुपए का किया और एक दो सौ रुपए का किया। यहां पे इसने सेल्स कितना पुट कर दिया होगा? तीन सौ रुपया का, ठीक है। अब इसमें से सौ रुपए वाला जो प्रोडक्ट था ना, इसने किया, किसने किया? अल्टीमेटली बना हेड ऑफिस रहा है, मैंने यहां गलत लिख दिया, बना हेड ऑफिस रहा है, लेकिन करा किसने है पता है? करा किसने है सर? करा इसने है, दो सौ रुपए का और सौ रुपए का। सौ रुपए का एक कस्टमर ने जो खरीदा, हमने सेल्स तो रिकॉर्ड कर लिया है, सौ रुपए का जो कस्टमर ने, और हमने डेटर भी बना लिया है। पहला सिंपल प्रोसेस समझना। अब कस्टमर को पसंद नहीं आया तो मैंने डेटर में लिख दिया रिटर्न, ठीक है। डेटर में क्या लिख दिया हमने? जैसे ही डेटर में हमने रिटर्न लिखा, रिटर्न होते ही हमारे पास भी वो डेटर के पास से रिटर्न आने का मतलब है हमारा स्टॉक अकाउंट क्या हो जाना, इंक्रीज, तो हम यहां भी लिख देते हैं रिटर्न। स्टॉक है हमारा, जब बेच रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही स्टॉक रिटर्न आएगा तो हमारा स्टॉक बढ़ जाएगा। तो यानी ये स्टॉक डेटर में होता है, branch account वाले में नहीं होता है। किसमें होता है ये? स्टॉक डेटर में। आप समझना बात को, पहले मैं स्टॉक डेटर से ले रहा हूं फिर branch पे भी आऊंगा। जैसे ही कस्टमर ने रिटर्न किया तो एक तो डेटर में रिकॉर्ड किया और दूसरा हमने स्टॉक अकाउंट में लिख दिया। मगर अब कस्टमर ने क्या करा, हमें नहीं रिटर्न किया। कस्टमर क्या करता है, डायरेक्टली एचओ को रिटर्न करता है। तो हमारा डेटर से तो कम हुआ, लेकिन हमारे पास स्टॉक आएगा क्या? नहीं आएगा। मान लेते हैं जेन्युइनली ये स्टॉक डिफेक्टेड था, तो होता क्या चैन में, पहले इधर आता, फिर हमारे पास आता, फिर हम भी इसको क्या कर देते हैं, यही होता कहानी। लेकिन कस्टमर ने डायरेक्टली जब उसको रिटर्न कर दिया तो हमारे पास तो आया ही नहीं, लेकिन हमारा स्टॉक तो अल्टीमेटली हमने क्या करा, यहाँ से माइनस कर दिया, रिटर्न करा, डेटर रिटर्न हो गया, हमारे पास इधर भी नहीं आया और ना हमारे पास से गया। तो इसके दो ऑप्शन है, जब कोई कस्टमर डायरेक्टली रिटर्न करेगा, एक यहाँ भी रिकॉर्ड करोगे और एक यहाँ भी रिकॉर्ड करोगे, तभी पैरेलल बन पाएगा। क्योंकि हमारे पास कोई भी डिफेक्टिव माल आएगा, सोचो मैं बीटीडब्ल्यू हूँ, अगर मेरे पास कोई भी डिफेक्टेड माल आएगा, मैं branch हूँ, तो आपने मुझे वापस किया, मैंने बोला डिफेक्टेड है हेड ऑफिस को भेजो, तो जैसे ही आपने मुझे दिया मैंने अपना स्टॉक बढ़ाया, जैसे ही मैंने फिर हेड ऑफिस को भेजा मेरा स्टॉक घट गया, तो दोनों पैरेलल हो गया। लेकिन अगर कस्टमर डायरेक्ट हेड ऑफिस को दे दे तो मेरे पास तो आया ही नहीं और मेरे पास से गया भी नहीं। तो जब कभी भी डायरेक्टली कोई कस्टमर रिटर्न करता है तो इस एंट्री को या तो आप क्या करिए, कैंसिल, लिखिए ही मत। कब? जब customer direct return to HO, या फिर आप इधर लिख रहे हैं अगर रिटर्न को तो इधर भी लिखिए और इधर भी लिखिए। पहले बात समझिए, समझ में आई बात आपको, यहाँ तक क्लियर है। अब आ जाते हैं branch account बनाते हैं। अगर अगर हम branch account बनाते हैं तो टू यहाँ पे स्टॉक आ जाता है और बाय स्टॉक आ जाता है, ठीक है। डेटर अकाउंट के अंदर हमने रिटर्न लिखा, डेटर अकाउंट में हमने रिटर्न लिखा, लेकिन जैसे ही कस्टमर रिटर्न करता है तो डेटर branch account वाले में, branch account वाले में जब कभी कस्टमर रिटर्न करता है तो क्या मैं यहाँ पे दिखाता हूँ उसको? जवाब नहीं दिखाते। लेकिन अगर वो डायरेक्टली, अब हम अगर वापस करते हैं एचओ को तो हम इधर दिखाते हैं, दिखाते हैं। तो अल्टीमेटली देखा जाए जब डेटर ने हमें वापसी किया तो हम तो नहीं दिखाते यहाँ पे, लेकिन अगर डेटर हमारे बिहाफ पे डायरेक्टली रिटर्न किसको कर दे जाके, तो हम यहाँ पे दिखाएँगे। फिर तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे दिखाएँगे। तो यहाँ पे सवाल में देखिए क्या कहता है, कहता है goods return by branch debtor directly to HO. तो यहाँ पे भी आया और मैं इधर भी दिखाने वाला हूँ रिटर्न, और रिटर्न कितने का, बीस हजार। तो ये समझिए ये रिटर्न यहाँ पे आ गया, हालाँकि इससे पहले किसी क्वेश्चन में रिटर्न यहाँ पे नहीं आया था। बताइए समझ में आया?
क्योंकि अल्टीमेटली branch से तो स्टॉक चला ही गया ना हमारा, हमने नहीं भेजा, हमारे बिहाफ पे किसने भेज दिया। तो बड़ी सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, अगर कोई customer directly return head office को करता है तो return to branch to HO he as a treat किया जाएगा, क्योंकि मैंने जो कस्ट हेड ऑफिस को भेजना था मेरे बिहाफ पे कौन भेज दे के आ गया, कस्टमर, तो मेरा तो स्टॉक इधर से रिड्यूस ही हो गया ना। समझे बात यहाँ पे, कोई दिक्कत यहाँ पे, क्लियर? तो ये था हमारा एक तो ये पॉइंट हो गया, मैं एक बार दोबारा से इसको समराइज कर देता हूँ। चलिए ये वाला पॉइंट डन, ये पॉइंट भी done. Cash sent petty expense, इसको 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 एक साथ लेंगे। सेल्स हमारा कितने का, एक लाख चालीस हजार। अब यहां से जो भी निकलेगा वो क्या निकलेगा सर, क्रेडिट सेल्स। यहां से क्या निकलेगा, फटाफट से प्लस करिए, क्या आता है, एक पचास। ये तो मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है, क्रेडिट सेल्स तो एक पचास हो ही नहीं सकता, एक चालीस दे रखा है, एक पचास हो नहीं सकता, कुछ चीज़ मिसिंग तो नहीं रहेगी। ये सेल्स या फिर सिर्फ कैश सेल्स है। ओपनिंग डेटर दे रखा था कहीं पे, branch स्टॉक अकाउंट भी बनाना पड़ेगा इसमें। इसमें आ गया हमारा, ठीक है,
इसके सर भैया इसमें रिटर्न भी लेना।
हाँ डेटर में रिटर्न तो रह गए, वो तो मैं लिख लूँगा। मुझे एक स्टॉक अकाउंट भी बनाना पड़ेगा यहाँ, चलिए बना लेते हैं।
एक छोटा सा स्टॉक अकाउंट बना लेते हैं। चलो सबसे पहले स्टॉक में बाय साइड में सेल्स है ना, बाय साइड में सेल्स, सेल्स कितना दिखा रखा है हमारा एक लाख चालीस हजार, और by balance CD, balance CD कितने का था, बैलेंस सीडी स्टॉक का है तीस, और यहाँ पे टू रिटर्न आएगा एक तो बीस हजार, और इधर भी चला जाएगा बाय रिटर्न बीस हजार। गुड्स सेंट कितने का हुआ हमारा, गुड्स सेंट एक लाख, ठीक है। यहाँ से निकलेगा हमारा ओपनिंग स्टॉक एक चालीस, एक बीस, गुड्स एंड ट्रांजिट का भी है ना दस हज़ार, वो दोनों मिला के ही निकलेगा ओपनिंग। तो चालीस बीस अस, ये एक नब्बे, और ये भी क्या आ गया एक नब्बे में से माइनस करो, ये सत्तर आ रहा है, नहीं तीस माइनस करेंगे तो कितना आ रहा है, एक बीस माइनस करेंगे तो सत्तर आ रहा है। तो जिसमें से हमारा गुड्स ट्रांजैक्शन दस, ट्रांजिट दस है, तो यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक प्योरली होगा हमारा कितना, साठ हज़ार रुपये नॉर्मल, और हमारा होगा ट्रांजिट वाला दस हज़ार रुपये, और यहाँ पे हमारा आ जाएगा रिटर्न जो कि डेटर से मैं बात कर रहा था वो कितना था बीस हज़ार। अब देखिए यहाँ पे रिटर्न दोनों तरफ आया, इधर भी आया इधर भी आया, तो मैंने अभी वही समझा रहा था कि या तो आप दोनों साइड कैंसिल मारो तब भी आपका यही आंसर आएगा, या फिर आप दोनों साइड दिखाओ। समझ में आई बात आपको? तो यहाँ पे हमारा ओपनिंग स्टॉक में कितना आ जाएगा, एक तो ये था, इसको डायरेक्ट सत्तर कर दूं मैं, ठीक है, ब्रैकेट में लिख देता हूँ ट्रांजिट, इसी में जुड़ा हुआ है कितना है दस हज़ार। क्लियर, यहाँ तक देखिए, ठीक है। अब हमारा यहाँ पे जो ये सेल्स है ना कितने का था, एक चालीस, ये कितना आ रहा है टोटल एक सत्तर, एक सत्तर, और इस सेल्स को हम मानते हैं सर ये क्रेडिट सेल्स है। क्रेडिट सेल्स कितने का है एक चालीस, तो हमारे पे आएगा यहाँ पे ओपनिंग डेटर, मैं रीज़न भी बताऊंगा अभी कितने आएंगे, तीस हज़ार। ओपनिंग डेटर कितना आ गया हमारा तीस हजार, ठीक है। अब सर यहाँ पे देखो सेल्स दे रखा है, invoice price, cash receive from debtor दे रखा है, कैश सेल्स कहीं नहीं बोला, तो हमारा ये एक मान के चलो सर एक अजम्पशन ही है कि हमने इस सेल्स को सारा का सारा क्या मान लिया, क्रेडिट मान लिया, ताकि हम ओपनिंग डेटर निकाल पाए। अगर क्रेडिट क्यों मानना पड़ा आप समझो, अगर मान लो मैं समझता कि इधर से निकल रहा है क्रेडिट सेल्स, अगर मैं ये मानूं कि इधर से निकलेगा क्रेडिट सेल्स, तब तो यहाँ पे कितना निकल रहा है, अगर हम इसे मानते हैं टोटल सेल्स, तो सर टोटल सेल्स एक चालीस और क्रेडिट सेल्स एक सत्तर निकल जाएगा, जो कि गलत हो गया हमारा, समझ रहे हो। तो इसलिए मैंने इसको क्या माना सर, ये पूरा का पूरा क्या रहेगा हमारा, क्रेडिट सेल्स। तो यहाँ पे कलेक्शन, अब कैश सेल्स कितना होगा हमारा, अब कैश सेल्स में हमें निकालने के लिए क्या करना होगा, देखना होगा कितना पैसा हमने एचओ को भेजा है, कितना पैसा हमने एचओ को भेज दिया। क्या कहीं पे भी लिखा हुआ है कि कितना पैसा एचओ को भेजा है हमने? नहीं लिखा, तो it means हमारा कोई कैश सेल्स है ही नहीं, जो भी था हमारा यही था। पहले ये देख लीजिए, अगर यहाँ पे एक लाइन लिख देता कि एचओ को मैंने एक लाख पचास हजार भेज दिया, तो एक पचास में से एक पच्चीस तो उसका है और बाकी पच्चीस हजार किसका मान लेते हैं हम, कैश सेल्स का। समझ रहे हो बात को? पहले देखो यहाँ तक देखिए, एक बार क्वेश्चन दोबारा पढ़ लीजिए, मैं दोबारा समझा दूंगा। क्वेश्चन हालांकि देखने में बड़ा सिंपल सा है, लेकिन इसमें काफी सारे पॉइंट्स को इन्होंने घुमा दिया है इधर उधर। स्टॉक रिजर्व लोडिंग वगैरह तो निकाल लेंगे हम अभी। समझ में आ रहा है? ठीक है, अब बात करते हैं हमारा रह गया क्या पॉइंट एक्सपेंस का। कहता है कैश कितना हमने दिया, कैश सेंड फॉर एक्सपेंस पच्चीस, एक्चुअल कितना कर लिया हमने, और कैश एक्सपेंस branch ने कितना किया, यानी branch के जेब से कितना खर्चा हुआ, सत्तर, branch के जेब से कितना खर्चा हुआ, सत्ताईस खर्च हुआ। हमें एक्चुअल कितना भेजा गया था कैश, अट्ठाईस। इसका मतलब सर दो हजार हमने अपने जेब से एक्स्ट्रा खर्च कर दिया, समझ रहे हो बात। तो अब हमने अगर दो हजार एक्स्ट्रा खर्च किया तो हम जो एचओ को रेमिटेंस करेंगे तो हमारे पास पैसा कितना आया, एक पच्चीस। एक पच्चीस में और मैंने जेब से दो हजार रुपए क्या करे, एक्सपेंस करें। तो आप मुझे बताइए, मुझे बताना, मेरे, मुझे हेड ऑफिस ने बोला ले भाई पच्चीस हज़ार तू खर्च कर ले। मैंने ठीक है सर पच्चीस हज़ार रुपये ले लिया खर्च करने को। जब मैं खर्च करने लगा तो मेरे खर्चा हो गया अट्ठाईस हज़ार एक्चुअल, जिसमें से मैं पेमेंट कर चुका हूँ सत्ताईस का, तो इसका मतलब दो हज़ार तो मेरे जेब से ही चले गए। और ठीक है, अब कैश कलेक्शन फ्रॉम डेटर आया एक पच्चीस, तो अब मैं जितना पैसा हेड ऑफिस का बचता है वही तो भेजूंगा। एक पच्चीस मेरे पास आया, दो हज़ार मैं एक्स्ट्रा खर्च कर चुका हूं, तो एचओ को कितना भेजूंगा मैं? एक तेईस भेजूंगा। तो यहां पे हमारा क्या होने वाला है सर, यहां पे एक पच्चीस तो भेजना था, लेकिन दो हज़ार जो हमारे जेब से खर्च हो गया, तो यहां पे कितने जाएंगे पैसे? एक तेईस। ये देखिए पहले। अब सवाल आता है सर ये एक्चुअल एक्सपेंस अट्ठाईस का क्या है, तो एक हजार रुपये क्या रहा होगा और क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग रहेगा ये, तो क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग किधर दिखाते हैं? लाइबिलिटी का इधर साइड में, या तो आप यहां पे ऐड करके दिखा दीजिए, समझ रहे हो बात को, या तो आप क्या करो यहां पे ऐड करके दिखा दो, या फिर आप इधर दिखा दो। अब यहां पे बात आती है मुद्दे की, खर्चा कितना दिखाना चाहिए। यहां पे खर्चा हमें क्या दिखाना चाहिए, अब ध्यान देना, हमारा यहां खर्चा अगर मैं यहां सत्ताईस दिखा रहा हूं और यहां एक पच्चीस दिखा रहा हूं तो वो एडजस्ट हो गया। हमारे पास जो हेड ऑफिस पैसा देगा वही खर्चा यहां दिखाऊंगा। हेड ऑफिस ने कितना दिया, एक नहीं सिर्फ पच्चीस, हेड ऑफिस ने कितना दिया, तो मैं ब्रांच एक्सपेंस में कितना दिखाऊंगा सिर्फ पच्चीस, क्योंकि जो एक्स्ट्रा के दो हजार लगे वो तो मैंने यहीं कम करी दी उसके सेल्स में। अब बात रही आउटस्टैंडिंग की, तो आउटस्टैंडिंग के केस में हमारे पास दो ऑप्शन अवेलेबल है, या तो मैं आउटस्टैंडिंग इसी में एक हजार रुपए ऐड करके दिखा दूं, नहीं तो हम यहां पे क्या दिखा दें, टू क्लोजिंग, क्लोजिंग, और ये आ गया हमारा एक्सपेंस का कितने रुपए, जैसे एसेट्स का क्लोजिंग निकालते थे ऐसे किसका निकाल दिया हमने, लाइबिलिटी। क्लियर। अब हमें क्या करना है, बेसिक से चीजें हैं, लोडिंग निकालना है हर किसी का। लोडिंग के ऊपर भी कहता है हमारा कॉस्ट प्लस हंड्रेड परसेंट, मतलब अब इसका एक या तो कोई परसेंटेज बना लो आप, या तो लेट एक्स करके कर लो, यानी ये जो सामान होगा ना, ये सामान होगा हमारा दो सौ परसेंट के बराबर। कॉस्ट के ऊपर कितने परसेंट के बराबर होगा, जैसे आप देखो, समझो बात को, मैंने सौ रुपए का सामान, ये कॉस्ट है, ठीक है, और मैंने सेंड किया, इसमें सौ रुपए और जोड़ा, हंड्रेड परसेंट और जोड़ा, तो कितने का गया उसके पास? तो आप इसमें से कितने परसेंट आपका इसके अंदर, अब आपका ये क्या है आईपी, ये क्या है आपका कॉस्ट। आपको आईपी से ऐसा परसेंटेज करना है जो कि कॉस्ट आ जाए, तो इसका हंड्रेड परसेंट तो कर ही नहीं सकते आप, तो इसका कितने परसेंट करेंगे जो कि आ जाएगा? फिफ्टी परसेंट। कितना करेंगे? तो मैं अगर कहूं ना कि अगर कॉस्ट के ऊपर हंड्रेड होता है तो सेल्स पे कितना होता है? फिफ्टी। एक तो ये तरीका है, नहीं तो ये कर सकते हैं दो सौ और ये है हमारा दो सौ परसेंट के बराबर। कितने परसेंट के बराबर? दो सौ। और हमें लोडिंग कितना निकालना है? हंड्रेड परसेंट। तो मल्टीप्लाई बाय क्या कर देंगे? हंड्रेड। दूसरा एक और लेट एक्स करके कर लेते हैं। चलो sales is equal to cost plus में प्रॉफिट। सेल्स कितना है? दो सौ। कॉस्ट कितना है? नहीं, हमें सेल्स नहीं पता, सेल्स तो पता है वैसे, कॉस्ट हमें नहीं पता, वो तो मैंने बता दिया कि भैया कॉस्ट इतने का था, कॉस्ट नहीं पता, उसके ऊपर कितना प्रॉफिट? सौ परसेंट। तो एक्स के ऊपर सौ परसेंट का मतलब क्या हो जाता है? एक्स के ऊपर सौ परसेंट का मतलब सिंपल एक्स। अब सॉल्व करोगे तो इसको क्या आएगा? एक्स का value x is equal to सौ, और एक्स क्या था हमारा? कॉस्ट। सौ पता चल गया आपको कॉस्ट, तो प्रॉफिट कितना होगा आपका? सौ। तो यानी बड़ी सीधी सी बात है, इसको करने के लिए मैंने एक बहुत बेसिक सा परसेंटेज बना लिया कि पचास परसेंट हमारा लोडिंग होगा। ये आपको बनाना पड़ेगा एट अ टाइम एग्जाम के अंदर, नहीं समझ में आया? एट अ टाइम एग्जाम के अंदर क्या करना होगा? बनाना पड़ेगा आपको, क्योंकि बीस, पच्चीस, पच्चीस का तैंतीस ये सब तो पता है, लेकिन इसका भी एक लिखना चाहे, चाहना चाहते हो तो लिख लेना। तो अब मैं इस पे लोडिंग अगर निकालूं, अब इस पे लोडिंग निकालूं तो सर लोडिंग क्या निकलेगा? बाय लोडिंग किस पे निकलेगा? ओपनिंग स्टॉक पे निकलेगा, गुड्स सेंट पे निकलेगा, गुड्स ट्रांजिट पे निकलेगा। ओपनिंग स्टॉक कितने का है सर? सत्तर, यानी साठ था, साठ के ऊपर कितना आएगा? फिफ्टी परसेंट, यानी साठ का fifty percent, thirty thousand. Goods sent कितना आएगा? पचास हजार, इसके ऊपर कितना आएगा? पांच हजार। ये देखिए इधर भी लोडिंग आएगा सर, किस किस पे लोडिंग आएगा? इस पे तो आता नहीं हमारा, किस पे आएगा? रिटर्न पे, और रिटर्न कह रहा हूं सॉरी, पहले तो स्टॉक पे आ जाएगा। सर स्टॉक पे कितना लोडिंग है? फिफ्टी परसेंट लेंगे हम, पंद्रह हजार। और क्या है, रिटर्न पे भी ले लेंगे, रिटर्न पे दस बीस हजार का, सत्तर और तीस, तीस पचास अस्सी, तीस पचास अस्सी और पाँच। ये देखिए पहले यहाँ तक, यहाँ तक देखिए पहले। इस क्वेश्चन में मेन पॉइंट क्या था? एक तो goods return directly to HO समझने वाला, और एक जब आपको दो रिटर्न यहाँ पे दे रखे थे। तो आप फटाफट से इसका टोटल करिए क्या आ रहा है।
एक
एक चीज
दो लाख
एक पॉइंट और ध्यान रखना। चलो पहले इसका टोटल कर लेते हैं। एक तेईस, बीस हज़ार, पिचासी हज़ार, तीस हज़ार, बीस हज़ार, two seventy eight, two seventy eight. बस एक चीज़ ध्यान रखना, ये ना रिटर्न वाले पे लोडिंग नहीं निकालना क्योंकि ये डेटर ने किया है, बस ये थोड़ा सा ध्यान रखना है इसमें। ये थोड़ा सा कंफ्यूजन था जो कि मैंने क्लियर कर दिया। माइनस करिए, एक लाख, एक लाख और पच्चीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, एक हज़ार। कितना प्रॉफिट आ रहा है चेक करना। हाँ सत्ताईस, यानी लोडिंग इस पे भी ले रहे हैं। अगर हमने इधर इधर माइनस किया, हाँ ठीक है, लेना पड़ेगा, लेना तो पड़ेगा ही लोडिंग, लेना तो पड़ेगा लोडिंग। रिटर्न दस हज़ार लेना पड़ेगा, पच्चीस होगा नहीं, चलो एक बार देखो इसको, फिर मैं फटाफट एक बार रिकनसाइल करता हूँ इसमें। देखिए एक बार इसको, अब देखना यहाँ पे एक चीज़ अकाउंट के ऊपर, हमारा branch account तो बन गया, branch स्टॉक भी हमने, branch डेटर भी हमने, एक बन गया branch, तो बस एक एडजस्टमेंट अकाउंट बनाना है आपको, जो कि एक अलग से बनाना चाहते हो। उसके अंदर क्या होगा कि लोडिंग अलग हो जाएगा और जो खर्चे यहाँ पे लिख रहे हैं वो सारे खर्चे वहाँ पे चले जाएगा, वहाँ से नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट हमारा सेम यही आना चाहिए। तो इस क्वेश्चन के अगर मैं मेन पॉइंट देखूँ तो एक तो गुड्स रिटर्न वाला आपको दोनों जगह आप देखो यहाँ पे भी दिख गया, अगर branch account बनाएँगे तो अगर कोई डेटर डायरेक्टली रिटर्न करता है एचओ को तो यहाँ तो आएगा ही आएगा, ये तो कंफर्म है। लेकिन अगर branch account है तो इधर आ जाएगा, समझ रहे हो। और अगर स्टॉक अकाउंट है तो दोनों तरफ आएगा, ये ध्यान रखना है आपको।
ठीक है? अगर सिंपल रिटर्न है, सिंपल रिटर्न सिर्फ हमें रिटर्न कर रहा है तो यहाँ तो आएगा ही आएगा, लेकिन अगर branch account है तो यहाँ नहीं आएगा, लेकिन स्टॉक अकाउंट है तो इधर आएगा। ये ध्यान रखना है आपको। फिर से देखो दोबारा, अगर हमारा डायरेक्ट रिटर्न टू एचओ है, अगर कोई स्टॉक हमारा डायरेक्ट रिटर्न टू एचओ है।